8 February 2022 एक वीडियो वाइरल होता है जिसमें देखा जाता है कि एक लड़की जो की हिजाब पहनी हुई है वो एक college campus के अंदर आकर जोर-जोर से चिला कर अल्ला हुआ कबर के नाडे लगाती है देखा जाता है कि लड़की के campus में इंटर करने के बाद ही अल्ला हुआ कबर के नाडे लगाने के बाद ही कुछ Hindu students जैसरी राम के नाडे लगाने लगते है इसके बाद यह जो हिजाब पहने वई लड़की होती है वो cameraman को देखकर cameraman के आगे-ागे चनले लगती है आगे जो cameraman उसका पूरा का पूरा focus इस लड़की के उपर आरामते रहे और जो कुछ भी पूरे college में चल रहा है वो cameraman आराम से record करता रहे आराम से लड़की है आराम से लड़की में बाद आराम से वाहे है जो लगते है इसके बाद पूरे इंडिया के अंदर हिजाब के उपर kontroversy शुरू हो जाती है एक एक करके पूरे भारत से खबरे आने लगती है कि कहीं पे लोग हिजाब के समर्थन में सरकों के उपर उतर रहे हैं कि हिजाब को educational institutions में बैंड करना ज़रूरी है धीरे धीरे करके जो controversy होता है वो बड़ा रूप लेने लगता है भारत के कई हिस्सों में ऐसी खबरे आने लगती हैं कि जो भी व्यक्ति हिजाब के हिलाफ कुछ भी बोल रहा है तो उसके उपर attacks हो रहा है अकेले करनाटक के अंदर कई सारे लोगों की हत्या कर दी गई सिर्फ इसलिए क्योंकि इन लोगों ने सोशिल मीडिया की उपर हिजाब के अगेंस्ट में कुछ बोला था एक के करके हम देखते हैं कि कितने सारे लोगों की लाशों को बिशा दिया जाता है और ये पूरा कॉंट्रोवर्सी सिर्फ भारत तक ही सिमित नहीं रहा भारत के बाहर से भी कई सारे से जोनलिस्ट जो की लेफटिस्ट आइडिलोजी रखते हैं उन लोगों ने भी इस पूरे हिजाब कॉंट्रोवर्सी के उपर खूब ग्यान दिया हिजाब कॉंट्रोवर्सी जो की इंडिया का इंटर्नल मैटर था वहाँ पे भी बाहर के जो पॉलिट्यूशन्स थे बाहर के जो न्यूज जॉर्निस्ट थे उन्होंने अपने मतलब की रोटियां से की एक तरफ जापे की लिफ्ट विचारदारा रखने वाले जॉर्निस्ट और न्यूज एंकर्स हिजाब के बारे में ये कह रहे थे कि हिजाब एक राइट है कई बार डिवेट में देखा गया कि जो मैला हिजाब के सपोर्ट में आ रही थी वो खुद हिजाब पहन कर आ रही थी लेकिन यहापे सबसे इंट्रेस्टिंग बात ये थी कि जो लोग हिजाब के सपोर्ट में आ रहे थे जो लोग कह रहे थे कि हिजाब पहनना मेरे अधिकार है और मैं इसे गर्व से पहनती हूँ वो लोग कुद कभी हिजाब नहीं पहने उन लोगों ने कुद अपने सोशल मेडिया प्रफाइल पे बिना हिजाब के फोटोज अप्लोड किये हुए थे लेकिन जब बात डिबेट की आई तो वो लोग हिजाब पहन कर आ गए पहले हिजाब नहीं करती थी जिन लड़कियों ने भी हिजाब के समर्थन में प्रोटेस्ट किया सरकों के उपर आए उन्हें बहुत सारे गिफ्ट मिले साथ ही साथ बहुत सारे पैसे भी मिले मुस्कान नाम की यह लड़की जो की पूरे कॉलेज केंपस के अंदर हिजाब पहन कर घूम रही थी और चिला चिला कर चीक चीक कर गी कह रही थी अब उन लड़कियों ने जबरदस्ती कहा कि हिजाब मेरा आधिकार है और मैं हिजाब पहन कर स्कूल कॉलेज आऊंगी और लड़कियों ने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया अब जैसे ही ललकियों ने प्रोटेस्ट करना शूरू किया तो वहीं पर दूसरी तरफ जो हिंदू वर्क के स्टुडेंट्स थे उन्होंने भी प्रोटेस्ट करना शूरू किया कि अगर तुम लोग हिजाब पहन कर स्कूल कॉलेज आ सकते हो तो फिर हम लोग भी भगवा गम करनाटक के कई अलग अलग शहरों में हिजाब का जो मामला था वो गर्माता ही जा रहा था और इस मुद्द के उपर और जादा जानकारी के लिए लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं हमारे जो यंग्स्टर जेनरेशन है वो इसके बारे में क्या सोचती है इसके बारे में और जादा जानने के लिए ये जरूरी था कि मैं करनाटक जाओ और करनाटक के अलग-अलग शहरों में घूम कर लोगों से बातचित करूँ और उनका ओपीनियन जानूँ तो इसके लिए मैं कुछ दिनों पहले करनाटका के कैपिटल सिटी बेंगलूरू पहुंचा जिसको के सिलिकन वैली के नाम से भी जानते हैं बेंगलूरू का जो कंट्रिबूशन है हमारे कंट्री के जीडिपी में वो भी वन अफ दे टॉप सिटीज में आता है बेंगलूरू में जो first price of occupation होता है वो होता है software engineer का क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़ादा amount में companies present है बहुत ज़ादा startups मौशूद है और इसी कारण से भारत के अलग-अलग शहरों से students आते हैं और यहाँ पे job करते हैं जब मैंने भारत के अलग-अलग शहरों से आया हुए students है जो की बेंगलूरू में job कर रहे है या फिर पढ़ाई कर रहे है उनसे भी आप के उपर बात किया तो उनका जो opinion था वो बड़ा अलग सा था मतलब मैंने expect नहीं किया था कि ऐसे answers भी मुझे मिल सकते है जिन students से मैंने बात किया उनका वीडियो भी रिकॉड किया उनका interview भी लिया ये वीडियो upload ही होने वाला था कि उसी समय हमारे चैनल के उपर एक community guideline strike आ गई अब ये जो community guideline strike थी इसके करान हम लोग इस वीडियो को upload नहीं कर पाए क्योंकि हमारा ये जो वीडियो है इसमें कुछ ऐसे clips है जिसके पर community guideline strikes आने की संभावना है तो इसलिए ये वीडियो upload नहीं हो पाया जहां तक मैं expect कर रहा हूँ ये जो वीडियो है वो दिसंबर तक upload हो जाएगा क्योंकि 13 दिसंबर को हमारी channel के उपर जो community guideline strike है वो खतम होने वाला है तो 13 दिसंबर के आसबास ये जो हमारा वीडियो है वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा फिर जैसे हमारा community guideline strike कुछ दूब पहले end हुआ तो ये video upload करने का शमय आया तो जिन लोग के interviews हमने लिये थे उन लोगों ने का कि प्लीज हमारे चेहरे को हमारे वीडियो को आप अपने वीडियो में इंक्लूड ना करो क्योंकि हमने देखा है कि जो hijab controversy के उपर कुछ भी लोग बोल रहे है तो उनकी जान को खत्रा है अऑあ so I would say while I do stand for uniformity in school because I feel like it creates an environment of learning for the children and you know you don't judge anyone on the basis of what you're wearing or outside appearance as such but at the end of the day we have to take into consideration the fact that we are there for a common purpose that is to be educated to learn something at the end of the day so as long as we are following that uniform or the code of conduct in school we can express ourselves in different ways कि निए बढ़ गाइव तो निए कनी सबस्टाइब के लिए अफ रिलिजियन को आप आप लेक्टेश। कर दो थीन इसके पहलो हैं, आपको सारे समझने हैं कि आप एक साइट से कोई जजमन नहीं दे सकते हैं तो पहले आपको यह सबजना पड़ेगा कि यह KTimenda जो हीजाप प्राक्टस है क्या यह झाली है सितलने जुटेचला प्राक्टस है आपको आपको देखना पड़ेगा कि कि यह बहुत जरूरी है एक ओरत के लिए कि वहां पर हो करना क्या उपनच सानथि आप जूर्जुंच तो वोड़ यू अलाव दाट इस वेल विकॉस वुड़िंट दाट कॉल पॉज पॉब्लिक नूसेंस तो आपको यह देखने कि दोनों साइड आपको देखने कि यह सही है कि अगर यह पॉलिटिकली अगर मोटिवेटेट तो फिर गलत बात अभी आइधिंक कुछ साल पहले क कृपान जो है कि अब का सिक्क को लेकर के उनको भी लेकर के इशु आता है कि क्या यह नहीं रख सकते नहीं सकते हैं डिस्पाइट अगर आप जानते होंगे, बहुत लोग जानते होंगे कि कृपान जो है, यह कॉंसेप्ट जब मुगल आये थे, तब से स्टार्ट हुआ था, ठीक है, तो इसे कहीं से भी हम essential ingredient नहीं मान सकते हैं, बट हां, विद प्राक्टिस वो हो गया है, तो अब उसे एक legitimacy क पहन करके घूमना, तो मेरा यही से है, कोई भी इंसान, कोई भी विव्यक्ति, college, school क्यों जाता है, किसी भी educational institution में क्यों जाता है, वो वहाँ पर जाता है, education प्राप्त करने, वो वहाँ पर जाता है कुछ सीखने, और जब आप कहीं पर कुछ सीखने जा रहे हो, तो आपको वहाँ का नियम कानून, फॉलो करना होता है, ना कि आप वहाँ पर अपना नियम कानून चलाते हो, तो जिसकी को भी school और college में आकर कुछ सीखना है, तो उसे school और college का नियम कानून, फॉलो करना चाहिए, लेकिन फिर भी कोई चाहता है, कि मैं हिजाब पहन कर ही college में आओं और स्कूल में आऊं तो फिर उसके लिए वो कॉलेज स्कूल नहीं है उसे मदर्सा का दर्वाजा खट खट आना चाहिए सभी मामलों को देखते हुए करनाट का हाई कॉट ने हिजाब के उपर बैंड कायम रखा तो यह जो हमने ग्राउंड के उपर जाके इस वीडियो के बार में रिशर्च किया फैक्ट रिकठा किये लोगों से उनका उपीनियन लिया यह पूरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा